So hello friends, welcome back to our channel. क्या दोस्तों आपके YouTube में भी कोई भी वीडियो प्ले नहीं हो रही है? तो दोस्तों आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों कुछ समय पहले ही मेरे भी YouTube में कोई भी वीडियो प्ले नहीं हो रही थी। तो दोस्तों इसका मैंने सॉल्यूशन निकाल लिया है। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों बिना देर के स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों जब आप YouTube की वीडियो पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों वो वीडियो नहीं चल पाती। तो दोस्तों वो क्यों नहीं चल पाती वो मैं आपको बता देता हूँ। उस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको ऊपर की तरफ से नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल कर देने के बाद दोस्तों आपको मोबाइल डाटा वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इसे दबा के रखना है। इसको दबाए रखने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ आपकी जो भी सिम है आपको वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आपको सिंपली इनमें से कोई भी एक सिम को सिलेक्ट कर लेना है जिसका आप इंटरनेट यूज़ करते हैं। तो सिंपली दोस्तों मैं यहाँ पर आइडिया सिम को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। दोस्तों अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको दोस्तों जो जो सेटिंग बताऊंगा वही आपको अपने फ़ोन में करनी है और दोस्तों आपकी जो भी यूट्यूब की वीडियो है वो आराम से प्ले होने लग जाएगी। तो दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा डाटा रोमिंग, आपको इसको यहाँ से ऑफ़ कर देना है। यहाँ पर दोस्तों ये ऑन है और मैं इसको यहाँ पर ऑफ़ कर देता हूँ। और ये ऑफ़ कर देने के बाद दोस्तों अब आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर फोर जी पर क्लिक कर देना है। ये कर देने के बाद दोस्तों अब जो मेन सेटिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको दोस्तों नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर आइडिया के सामने आई देखने को मिल जाएगा सर्कल में, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा नीचे की तरफ डिलीट ए पी एन, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपको आइडिया एम एम एस का भी कुछ इसी तरीके से करना है, डिलीट ए पी एन। इतना हो जाने के बाद दोस्तों अब आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट देखने को मिल जाएंगे, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा रीसेट एक्सेस पॉइंट्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से इसको परमिशन दे देनी है और दोस्तों आपके सामने वही दोनों दोबारा आ जाएंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोबारा से आई बटन पर क्लिक करना है और इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा बैरर, आपको इस पर क्लिक करना है। बैरर पर जाने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर नोट स्पेसिफाइड को ऑफ कर देना है और यहाँ से एल टी ई को ओके कर देना है और बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों याद रखना है कि इस सेटिंग को आपको यहाँ से सेव कर देना है। यहाँ से सेव कर देने के बाद दोस्तों अब आपको नीचे से दोबारा यही सेटिंग करनी है। यहाँ पर दोस्तों आपको इसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर बैरर पर जाकर एल टी ई को ऑन करके नोट स्पेसिफाइड को ऑफ कर देना है और बैक आकर इसको यहाँ से सेव कर देना है। इतना हो जाने के बाद दोस्तों अब आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों अब आपको अपने इंटरनेट को ऑफ़ करना है। इंटरनेट को ऑफ़ कर देने के बाद दोस्तों अब आपको इसे दोबारा से ओपन करना है और अब आपको अपने यूट्यूब को चलाना है।
अब दोस्तों अब आप अपने फ़ोन में YouTube पर कोई भी वीडियो प्ले करेंगे तो वो सिंपली आराम से ही ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको एक आधी वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ।
होस्टिंगर की मैनेज्ड वर्डप्रेस होस्टिंग हमारे सीडीएन लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी और ऑब्जेक्ट कैश के साथ आपकी वेबसाइट चले बिजली सी तेज।
तो जैसा ही दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे पास
हम।
तो जैसा कि दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि बिना किसी रुकावट के जो हमारे YouTube पर वीडियो है वो यहाँ पर चल चुकी है।
और इससे भी ज़्यादा कमाल की बात यह है कि इनके पास जो अगर डीमोनेटाइज पेज भी अगर हो जाता है।
यहाँ पर कोई सी भी वीडियो आप प्ले कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मैं अब यहाँ पर ये वीडियो प्ले करना चाहता हूँ, तो जैसे ही दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे पास अब आप कोई सी भी वीडियो प्ले कर सकते हैं।
YouTube channel.
जी हाँ दोस्तों, यही वो एक सेटिंग थी जिसके ज़रिए आप YouTube की किसी भी वीडियो को आराम से प्ले कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी वीडियो YouTube पर प्ले नहीं हो रही है तो दोस्तों आप भी अपने फ़ोन में कुछ इस सेटिंग का यूज़ करके अपने फ़ोन में किसी भी YouTube की वीडियो को प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर दोस्तों आपको हमारे वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि हमारे आने वाले वीडियो आपको टाइम से मिल जाए। मिलते हैं किसी अनदर वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.